लगन जन्म कुंडली का सबसे महत्वपूर्ण भाग है और जातक के जीवन फलादेश का आधार स्तंभ, जिसके अध्ययन से भविष्य का फलादेश किया जा सकता है। हरे कृष्णा। मैं आचार्य पूजा आज आपके सामने बारह लगन के जातकों का संपूर्ण फलादेश प्रस्तुत करूंगी। पिछले वीडियो में आपने मेष लगन के जातकों का और वृषभ लगन के जातकों का संपूर्ण फलादेश देखा। इस वीडियो में आप मिथुन लगन के जातकों का फलादेश देखेंगे। तो शुरुआत करते हैं मिथुन लगन के जातकों का संपूर्ण फलादेश दो हज़ार तेईस में कैसे रहने वाला है। दर्शकों, आइए अब हम देखते हैं कि दो हज़ार तेईस में मिथुन राशि के जातकों के लिए ग्रह गोचर की स्थिति क्या रहने वाली है। मिथुन राशि के जातक दो हज़ार तेईस में देखेंगे कि बृहस्पति उनके दशम भाव में हैं, राहु केतु एकादश और पंचम भाव में हैं, लग्नेश बुध आपके अष्टम भाव में विराजमान रहेंगे। तो कह सकते हैं कि नया साल आपके लिए कुछ मिला जुला असर लेकर आने वाला है। इसके अलावा हम विभिन्न पहलुओं में चर्चा करेंगे, जैसे आपके स्वास्थ्य, आपकी शिक्षा, आपके व्यवसाय, करियर, प्रेम संबंध, विवाह के लिए दो हज़ार तेईस कैसे रहने वाला है। तो आइए विस्तार से देखते हैं कि ये वर्ष आपके लिए क्या लेकर आने वाला है। स्वास्थ्य में देखते हैं कि मिथुन जातकों के लिए कैसा रहेगा। आपकी शनि की ढैया समाप्त होने वाली है, इसलिए आपकी लाइफ में कोई बड़े बदलाव हो सकते हैं। नया वर्ष मिथुन राशि के जातकों के लिए थोड़ा चिंताजनक रहने वाला है। यहाँ तक कि वर्ष अंत तक, यानी कि इस वर्ष तक आपको जो स्वास्थ्य के प्रति चिंता बनी हुई थी वो अगले वर्ष में बिल्कुल समाप्त होने वाली है। तो कह सकते हैं कि नया वर्ष आपके स्वास्थ्य के लिए काफ़ी अच्छा रहने वाला है। मानसिक तनाव से आपको मुक्ति मिलेगी। स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं में भी कमी आपको देखने को मिलेगी। आप नई आत्मविश्वास विश्वास के साथ आगे बढ़ेंगे और भाग्य आपके साथ तो खड़ा ही है। आप जनवरी के बाद देखेंगे कि आपकी सेहत में, आपके स्वभाव में, आपकी सोच में एक अच्छा बदलाव आ रहा है। बाकी छोटी मोटी समस्याएं तो चलती रहेंगी, इससे आपको ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है। दो हज़ार तेईस आपके लिए बहुत ही अच्छा रहने वाला है, आप चिंता मुक्त रहें। अब बात करते हैं शिक्षा और करियर की। तो शुरुआत करते हैं शिक्षा क्षेत्र से। शिक्षा क्षेत्र में मिथुन राशि के जातकों के लिए थोड़ा उदासीनता देखी जा सकती है, क्योंकि पंचम भाव में केतु पहले से ही विराजमान है, जिससे आपका मन पढ़ाई में तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा है, मन उच्चाट हो रहा है। ये कारण हम समझ सकते हैं और ये स्थिति यथासंभव काफ़ी लंबे समय तक रहने वाली है, अक्टूबर अंत तक, जब तक कि राहु केतु अपना राशि परिवर्तन ना कर ले। तो आपके लिए यही कहा जा सकता है कि आप अपनी एकाग्रता बनाए रखें, पढ़ाई में ध्यान लगा के रखें, अपना मन ना भटकाएं, तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। समय थोड़ा लंबा है, लेकिन आप धैर्य से काम लें और संयम से काम लें।
करियर के क्षेत्र में मिथुन राशि के जातकों के लिए अच्छी शुरुआत होने वाली है दो हज़ार तेईस में। खासकर जनवरी के बाद जब राशि शनि महाराज जी राशि परिवर्तन करेंगे तो आपको ये अच्छी शुरुआत देंगे। बृहस्पति आपके दशम भाव से एकादश भाव में जाएंगे, ये आपके लिए लाभप्रद होगा। हम कह सकते हैं थोड़ी छोटी मोटी समस्याएं तो आपको झेलनी पड़ सकती है या कभी सामना करना पड़ सकता है, लेकिन ये समय के साथ साथ बिल्कुल कम होती चली जाएगी। मार्च के बाद आप अपने करियर में नया बदलाव देखेंगे या आपको कुछ नया अवसर देखने को मिलेगा, कुछ नई अपॉर्चुनिटी आपके दरवाजे को दस्तक देगी। तो इसलिए आपके करियर के लिए दो हज़ार तेईस अच्छी शुरुआत करने वाला है आपके करियर के लिए। अब बात करते हैं नौकरी और व्यवसाय की। तो सबसे पहले नौकरी की बात करते हैं। मिथुन राशि के जातकों का कद कार्य क्षेत्र में काफ़ी बढ़ने वाला है। बाईस अप्रैल को बृहस्पति अपनी आपके एकादश भाव में प्रवेश करेंगे। ये स्थिति आपके लाभप्रद होगी, जिस पे नवम में बैठे शनि महाराज की दृष्टि पड़ेगी, तो हो सकता है आपको कोई बड़े बदलाव का संकेत मिले। व्यवसाय के लिए मिथुन राशि के जातकों को नया साल बहुत कुछ देने वाला है। हालांकि वर्ष की शुरुआत थोड़ी धीमी रहने वाली है, क्योंकि आपके अष्टम भाव में शुक्र शनि जी के साथ विराजमान होंगे युति बनाकर। लेकिन जैसे ही जनवरी में शनि राशि परिवर्तन करके कुंभ राशि में जाएंगे, ये स्थिति आपके लिए बहुत अच्छा संकेत दे रही है। किसी नए व्यवसाय क्षेत्र में आप इन्वेस्टमेंट करेंगे और इन्वेस्टमेंट के बाद आपको अच्छा रिटर्न मिलने की भी पूरी ही संभावना है। इन्वेस्टमेंट से आपकी आर्थिक स्थिति और मजबूत बनेगी। आपको सरकारी क्षेत्र से सहयोग मिलेगा। व्यवसाय में आपको संयम से काम लेना पड़ेगा, थोड़ा धैर्य से काम लेना पड़ेगा। जल्दबाजी में कोई निर्णय न ले। यदि आप व्यवसाय या नौकरी में उन्नति पाना चाहते हैं तो आप बृहस्पति का उपाय कर सकते हैं, इसको आप इससे आपको लाभ प्राप्त होगा। अब बात करते हैं प्रेम संबंध और विवाह की। हम देखते हैं दो हज़ार तेईस आपके लिए कैसे रहने वाला है। तो शुरुआत करते हैं प्रेम संबंध से। दो हज़ार तेईस में शुक्र शनि के साथ मकर राशि में रहने वाले हैं, तो कह सकते हैं मिथुन राशि के जातकों के लिए ये शुरुआत थोड़ी अच्छी नहीं रहने वाली है। शुरुआत में थोड़ी गलतफहमी भी हो सकती है और गलतफहमी की वजह से ब्रेकअप के भी चांसेस बन रहे हैं। आपका उदासीन रवैया आपके प्रेम संबंधों को खराब कर रहा है और ये रवैया काफ़ी लंबे समय तक रहने वाला है, क्योंकि अक्टूबर के अंत में जब राहु केतु राशि परिवर्तन करेंगे तभी स्थिति में थोड़ा सुधार होगा। तब तक संयम बना के रखें, गलतफहमी की जगह ना दें अपने रिश्ते में। हो सके तो बातचीत करें जिससे आपकी गलतफहमियां दूर हो। अपने रिश्तों को थोड़ा टाइम दें और ईश्वर पर श्रद्धा रखें। स्थिति में सुधार ज़रूर होगा और आपके लिए भी अच्छा समय आएगा। विवाहितों के लिए देखते हैं दो हज़ार तेईस वर्ष कैसा रहेगा। विवाहितों के लिए मिथुन राशि के जातकों के लिए ये वर्ष उतार चढ़ाव के साथ आ रहा है। शनि का अष्टम भाव में होने से ससुराल पक्ष से चिंता बनी रह सकती है, लेकिन सत्रह जनवरी के बाद शनि का राशि परिवर्तन के बाद स्थिति में सुधार जरूर देखने को मिलेगा। तब तक संयम बना के रखें, वाद विवाद से दूर रहें, क्योंकि रिश्ता तोड़ना तो आसान है मगर जोड़ना बहुत मुश्किल। आप अपने परिवार की सलाह और सहायता से ही कोई निर्णय लें, वरना आपको गंभीर परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं।
तो दर्शकों, ये था मिथुन राशि के जातकों का संपूर्ण फलादेश दो हज़ार तेईस का। अब बात करते हैं उपाय की। मिथुन राशि के जातकों को अपने माँ बाप की सेवा करनी चाहिए। पिता के स्वास्थ्य का खासकर ध्यान रखें। यदि आप किसी बीमारी या कर्ज से जूझ रहे हैं तो गजेंद्र मोक्ष पाठ से आपको लाभ मिल सकता है, आप इसे ज़रूर करें। अपने व्यवसाय या नौकरी के लिए आप विष्णु सहस्त्र नाम पाठ भी कर सकते हैं, आपको लाभ होगा। दर्शकों, उम्मीद पर दुनिया कायम है, उम्मीद है तो सब कुछ है और हमें उम्मीद नहीं छोड़नी चाहिए। बाकी आपके सुझाव और प्रश्नों का हमें हमेशा से इंतज़ार रहता है। आप अपने सुझाव और प्रश्न कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें और हमारे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और एक बात, अगर आप अपनी कुंडली का विश्लेषण कराना चाहते हैं हमसे तो नीचे दिए गए WhatsApp नंबर पर हमें ज़रूर कांटेक्ट करें। हरे कृष्णा।